हेलो फ्रेंज वेल्कम टू दर लेंट लाइफ फ्रेंज आज हम लोग पढ़ेंगे भारत के रास्टी और कंग्रेस का मुख बार्षिक अधिवेशन के बारे में इसमें जो आपका पहला अधिवेशन हुआ था अपका 20 दिसंबर 1885 में यह अधिवेशन हुआ था बंबाई में और इसका अधिवेशन के अधिवेशन के मुख अधिवेशन हुआ था उसमें से पहला अधिवेशन 20 दिसंबर 1885 में हुआ था कहां हुआ था अपका बंबाई म में होता जो उध्यक्ष अपका था दादा भाई नुरो जी दूसरा अधिवसन का उध्यक्ष था आपका वादा भाई नुडो हुआ तीसरा आधिवसन тиश्यर आधिवसन होभान साथ ऑठास दिसमबर अठ्षफ कक्रश हुआ था यह का मदरास में हुआ था इसका अदिवेशन उध्धष तायव को बद रुद्धिन तयव तेक है तीसरा अदिवेशन का उध्धष तायव को बद रुद्धिन तयव श्वन्तर नियुक्तर तो इれ मैं उध्धषन difference में ले और जो साधर संध आप तायव का 19 विलाहबाद में और इसमें यह हो थााइस सताइस से पर इसके बाद फिर कुछ सल गयाब देनेностcus जबह एककी्जे पर तिन दिन में हुआ था यह वा था आपका बारानसी में और यहां का जो इस अधिवेशन का जो अधिश्ट था था उस टाइम गोपल किसने गोखेले था ठेक हैं उसके बाद फिर वा था 22 वा दिवेशन एक साल वादी हुआ था वा था यह हुआ था 26 से 19 दिसंबर 1904 को यह था अपका कलकत्ता में इसका दाधा भाई नौरोजी नौरोजी आपका दो बर दिवेशन का ही किया है पहला दूसरा अधिवेशन किया था और अभी कि फिर 22 अधिवेशन दोनों में अध्यक्षता दादा भाई नुरो जी यह होता है आपका कलकात्ना में हो था 22 अधिवेशन ठीके 26 से 29 दिसम्बर 1906 को हो था अगला अधिवेशन हो था अपका 31 अधिवेशन 31 अधिवेशन हो था 26 से 30 दिसम्बर 1916 को हो था क्या कब हो था अपका 26 से 30 दिसम्बर 1916 का हो था यह आपका लखनों में हो था इस अधिवेशन का जा अधिवेशन का अधिवेशन था अधिवेशन का अधिवेशन का अधिवेशन का अधिवेशन का अधिवेशन का अगला हुआ था आपका 32 वा अधिवेशन हुआ था आपका 28 से 29 दिसंबर 1917 को यह हुआ था आपका कलकात्ता में हुआ था और इसका जो उद्धेक्ष था आपका स्रीमाती एनिवेशन्ट स्रीमाती एनिवेशन्ट 32 वा अधिवेशन्ट हुआ था आपका 28 से 29 दिसंबर 1917 में और इसका हुआ था कलकात्ता में और इसकी अध्यक्ष तक है था स्रीमाती एनिवेशन्ट उसका फिर कुछ सल ग्याब देने के बाद हुआ था 29 वा अधिवेशन्ट इसका नाम देया था 29 वा अधिवेशन्ट यह हथा ex 25-29-23-94 उसका नाम देया था 1997 94 वह था और इसका अध्यक्ष तक है महत्मा गांधी था मतलब 49 बाधिवेशन कौन अधक्षता किया था आपका महत्मा गांधी ने उसके बाद फिर हुआ था आपका 44 बाधिवेशन यह हुआ था आपका 26 से 28 दिसंबर 1925 में 1925 में हुआ था यह कहा हुआ था आपका कानपूर में हुआ था इस अधिवेशन का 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 अधिवेशन क का उद्धैक्ष था पंडित जहलर नहिरु यह हुआ था आपका 29 से 31 दिसंबर 1929 में और यह कहां था आपका लाहूर में हुआ अग्ला हुआ था का पै। अधिवेशन 29 मार्च 1931 में हुआ था 20 मार्च को 1931 में 25 अधिवेशन हुआ था यह हुआ था आपका काराची में हुआ था और इसका जो अध्धक्ष था आपका सर्दर बल्लब भाई पटेल अगला अधिवेशन हुआ था 51 अधिवेशन हुआ था यह हुआ था आपका 1921 फेवर्वारी 1938 में 1921 फेवर्वारी के बीच में हुआ था 1938 के टाइम इसका यह कंवआ धिवेशन हुआ था आपका हरीपुरा में हुआ ठास डेक्ष था आपका सुळाश चोश्छरोब भोष्ठ तरस सका अधिवेशन का देक्ष किया था आपका सुवर्शरो भोषरे और यह हुआ था आपका 1921 फरवारी 1938 में यह हुआ था कहां फिर उसके बाद हुआ था 22 अधिवेशन, 22 अधिवेशन 10 मर्च 1939 में हुआ था, 10 मर्च 1949 में हुआ था, यह हुआ था आपका तिरीपुरी में हुआ था और इसका जो अधिठ्ष आपका था, फिर कॉन था आपका निताई सभश्चुन्दू बोश था, ठीके मतलब एकानवा अधिवेशन सुहस्चंद्रों बोश नहीं किया था और बावनवा भी उसी के उद्धच में तहीं हुआ था अगला हुआ था आपका चौनवा अधिवेशन चौनवा अधिवेशन होगा हुआ था आपका 23 नवेंबर 1946 में यह कहां हुआ था अपका मेरट में हुआ था इसका जो अधिवेशन हुआ था आपका अचर्ज जेवी किरिप लानी चौनवा अधिवेशन हुआ था अपका 23 नवेंबर 1946 में यह हुआ था अपका मेरट में हुआ था इसका जो अधिवेशन था आपका अचर्ज जेवी किरिप लानी असा करता हूं आप लोग अच्छ लगा और यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपका बार्सिक अधिवेशन यह अक्सर कोशन पुछा जाता है हर एक जम में चाहे बैंक हो इससी रेल पर या फिक कोई इवीशन पर पीसीएस का कोई वी एक जम इसमें हमेसा पुछा जाता है लेकिन क्या है इसको जनना जोड़ी था और आप लोग साइब अप लोग का अच्छा भी लगा जनकर अगर अच्छ लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए सेयर कीजिए और चैनले फस्टम फिर्ट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तकि और अच्छ अच् आइकन को भी प्रेस किर लिजिए तकि आपसे कोई वीडियो ना छोटा जाएं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू बेरी मच्छ